नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं uksssc CRACKER में। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो लैब असिस्टेंट की भर्ती थी, तो इसका जो एग्ज़ाम है वो कब तक होगा, आयोग से मिली जानकारी के हिसाब से आपको बताएंगे। एकदम सटीक जानकारी रहेगी कि एग्ज़ाम कब तक होगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो भर्ती थी किस विभाग की थी और कितने पद किस विभाग में है, ठीक है। तो उस हिसाब से ही आप अपनी तैयारी करिए और कितना कंपटीशन है ये भी आप जान लीजिए, ठीक है। तो कितने पद रहने वाले हैं ये हम बात करेंगे। तो सबसे पहले देखें तो ये जो भर्ती रही हमारी पर्यावरण संरक्षक एवं प्रदूषण नियंत्रण के विभाग थी, ठीक है। तो ये एक बोर्ड है, इसकी ही ये भर्ती रहने वाली है। सबसे पहले आठ पद जो है हमारे अनुवांशिक सहायक के आठ पद थे और प्रयोगशाला सहायक के सात पद थे, ठीक है। रेशम विभाग में जो ये भर्ती थी इसके दो पद थे और सबसे ज़्यादा जो पद थे हमारे पर्यावरण पर्यवेक्षक के थे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा पर, पद हमारे पर्यावरण पर्यवेक्षक थे। इसके बाद प्रयोगशाला सहायक, जिसको हम लैब असिस्टेंट की भर्ती से हम जो ये जान रहे हैं, तो इसमें अठहत्तर पद थे, ठीक है। तो ये जो भर्ती है सबसे ज़्यादा इस नाम से ही जानी जा रही है, लेकिन पर्यावरण पर्यवेक्षक में ज़्यादा पद हैं, ठीक है। तो इसके बाद देख लेते हैं प्रयोगशाला सहायक के नौ पद, फोटोग्राफर के दो पद और उत्तराखंड पर्यवेक्षक संरक्षक, ठीक है। तो इसके अंतर्गत जो वैज्ञानिक सहायक के पाँच पद थे, ठीक है। तो हम डिटेल में जानते हैं कि कितने पद किस विभाग में हैं और क्या इनका जो है पे स्केल रहेगा, क्या रिजर्वेशन क्राइटेरिया है, मतलब किस कौन से मतलब रिजर्वेशन रहेगा, जनरल कैटेगरी के लिए कितने पद रहने वाले हैं और जो ओबीसी है, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस के कितने पद रहेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप देख सकते हैं अनुवांशिक सहायक, ठीक है, इसके आठ पद थे और ये जो भर्ती थी हमारी उत्तराखंड पर्यावरण, ठीक है, संरक्षण प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की भर्ती थी। तो इसमें लेवल टू का पे स्केल रहा, ठीक है। तो लेवल टू का है। इसमें जो मांगा गया था आपका विज्ञान से इंटरमीडिएट, तो ये जो भर्ती थी सिर्फ इसमें बारहवीं पास मांगा गया था। इसमें लिखित परीक्षा होगी, ठीक है, दो घंटे की आपकी लिखित परीक्षा होगी। इसके बाद है सहायक, ठीक है, इसके बाद है प्रयोगशाला सहायक, ठीक, इसके जो है सात पद थे। इसमें भी आपका जो है इंटरमीडिएट मांगा गया था विज्ञान से और इसमें आपकी जो है सामान्य के, ठीक है, तीन सीटें आपकी सामान्य की थी और एक सीट आपकी वुमेंस की थी, ठीक है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं एक एक सीट आपकी जन ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की थी, ठीक है। इसके बाद है सहायक पर्यवेक्षक, इसके सिर्फ दो ही पद थे। इसमें भी आपका जो है, ठीक है, इंटरमीडिएट मांगा गया था, साथ में स्नातक भी मांगा गया था, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं पर्यावरण पर्यवेक्षक, ठीक है। तो पर्यावरण पर्यवेक्षक के सबसे ज़्यादा पद थे, ये हर एक ज़िले के हिसाब से ये निर्धारित थे। तो हर एक ज़िले में कितने पद हैं, जैसे उन्नीस पद आपके देख सकते हैं देहरादून में हैं, इसके बाद हरिद्वार में, तो हर एक ज़िले में बहुत से ज़्यादा पद हैं, ठीक है। तो काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट हो जाएगी, तो इसके कारण आपकी जो वीडियो है लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो सीधे आपको एग्ज़ाम डेट भी बताएंगे, ऐसा नहीं है कि आपको एग्ज़ाम डेट नहीं बताएंगे। तो अभी पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस विभाग में कितने पद हैं, ठीक है। तो पर्यावरण पर्यवेक्षक के वेतनमान देख सकते हैं आप, लेवल थ्री का है और आयु सीमा भी ये है बयालीस वर्ष तक। और इसमें जो शैक्षणिक योग्यता मांगी गई थी, इसमें मान्यता प्राप्त से इंटरमीडिएट, ठीक है, इंटरमीडिएट से उत्तीर्ण होने चाहिए, ठीक है। तो बारहवीं पास इसमें भी मांगा गया था, ठीक है। इसके बाद है प्रयोगशाला सहायक, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो है सेवेंटी एट पद थे इसमें, ठीक है, सेकंड नंबर में सबसे ज़्यादा पद थे इसके सेवेंटी एट। इसमें जो योग्यता है वो मांगी गई थी उत्तराखंड से, ठीक है। इसमें आपका जो होना चाहिए था इंटरमीडिएट परीक्षा प्रयोगशाला से संबंधित विषय के साथ राज्यपाल द्वारा उसके समक्ष घोषित अन्य परीक्षा उत्तीर्ण, ठीक है, मतलब ग्रेजुएशन भी मांगा गया था इसमें, तो उत्तीर्ण होना चाहिए था उत्तराखंड विद्यालय से, ठीक है। तो अगर आप सी बी एस ई से भी हैं तो वो भी आपके मान्य रहेगा, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं लिखित परीक्षा आपकी सब में सौ नंबर की रहेगी। प्रयोगशाला सहायक, इसके आपके जो है नौ पद थे, ठीक है, किसी भी मान्यता प्राप्त से भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान में, ठीक है, ये आपकी जो है ग्रेजुएशन लेवल की परीक्षा थी और इसमें आपके पचास नंबर कितने बीएससी डिग्री में होने चाहिए थे, ठीक है। इसके बाद है फोटोग्राफर के सिर्फ दो पद थे, ठीक है। फोटोग्राफर में फोटोग्राफर से मतलब बीएससी डिग्री मांगी गई थी किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से, ठीक है। इसके बाद है वैज्ञानिक सहायक, इसमें आपके कुल पद थे पाँच, ठीक है। इसमें आपकी जो मांगी गई थी ये भी स्नातक मांगी गई थी जो कि साइंस साइड से होनी चाहिए थी, ठीक है। इसके बाद फार्मासिस्ट, ठीक है, फार्मासिस्ट की जो है इसमें मांगा गया था उत्तराखंड से इंटरमीडिएट परीक्षा जीव विज्ञान एवं गणित विज्ञान के साथ सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण हो, ठीक है, अभ्यर्थी किसी मान्यता प्राप्त से भेषजी, मतलब इसमें डिप्लोमा इन फार्मेसी जो डी फार्मा करे हुए अभ्यर्थियों हैं उनको, ठीक है, एलिजिबिलिटी इसमें दी गई थी। तो एक चीज़ और दो इसमें मांगी गई थी, या तो आपके पास इंटरमीडिएट होना चाहिए और किसी भी मान्यता प्राप्त से, जैसे कि बीएससी अगर आपने साइंस साइड से करी है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसने डिप्लोमा इन फार्मेसी करे वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और देवनागरी लिपि में आपको अच्छा ज्ञान होना चाहिए। लेकिन इसमें जो पोस्टें थी वो केवल आठ पोस्टें थी, ठीक है। डी फार्मा की पोस्टें काफ़ी कम आती हैं, ठीक है। इसके बाद है रसायनविद, ठीक है, इसकी सिर्फ एक ही पोस्ट थी, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं केमिस्ट, केमिस्ट की बारह पोस्टें थी जो कि है इसका लेवल स्केल काफ़ी अच्छा था, ठीक है, एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक था, लेवल सिक्स की ये जो है पोस्ट रही, ठीक है। इसकी शैक्षणिक योग्यता रसायन शास्त्र के साथ स्नातक होना चाहिए था, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट थी, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसमें अप्लाई करा था स्नातक में। स्नातक सहायक, ठीक है, इसमें आपकी जो है ग्रेजुएशन मांगी गई थी, जो कि है साइंस स्ट्रीम से होनी चाहिए थी, और ये भी आपकी लिखित परीक्षा इसमें आपकी रहेगी। तो ये सभी परीक्षाएँ आपकी हो गई, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि किस हिसाब से आपने जो है किस विभाग के लिए आपने फॉर्म भरा था, उसी हिसाब से आप अपनी तैयारी करिए, क्योंकि पोस्टें काफ़ी कम हैं, ठीक है। देखिए बारह पोस्टें हैं, दस पोस्टें, आठ पोस्टें, ठीक है, दो सौ पोस्टें, तो उस हिसाब से अगर आप अपनी तैयारी करेंगे तो तभी आपका जो है सिलेक्शन हो पाएगा। अब बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। एग्ज़ाम की आपको एकदम सटीक जानकारी देंगे, क्योंकि आयोग से मैंने जानकारी प्राप्त करी है, ऐसा नहीं है कि मैं अपने मन से बोल रहा हूँ, ठीक है। एक जानकारी मैं आपको बताता हूँ कि पहले मैंने नवंबर में पूछा था, ठीक है, नवंबर दिसंबर के टाइम पे पूछा था कि आयोग से कि एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने फिजिकली वहाँ जाके, ठीक है, कोई जानने वाला था तो उनसे भी पूछा, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। पहले बात कर लेते हैं कि मैंने ईमेल के माध्यम से जो पूछा था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने आयोग से, ठीक है, ई, ठीक है, इसमें ईमेल के माध्यम से पूछा था, जिसमें कि Lab Assistant Exam Date 2021 इंक्वायरी, ठीक है, इसके जो जवाब आया था चयन आयोग द्वारा वो मैं आपको बताता हूँ। और जो ये जवाब था नवंबर में आया था, ठीक है, छब्बीस तारीख को ये जानकारी मेरे को प्राप्त हुई थी। तो मैंने लिखा था, महोदय बताने की कृपा करें कि लैब असिस्टेंट का एग्ज़ाम कब होगा। तो उनका सीधा सीधा जवाब था कि ठीक है, जून के बाद होगा अगर बजट मिलता है तो, ठीक है। तो उनका ये कहना है कि अगर बजट मिलता है तो। देखिए जितनी भी भर्तियां अभी हो रही हैं, ठीक है, सब में आपका जो तीन सौ रुपये शुल्क था उसमें शुल्क नहीं लग रहा है, तो शुल्क माफ़ करने के कारण ये सारा पैसा आयोग को सरकार से लेना पड़ेगा, ठीक है। तो सरकार से ये जो बजट होता है वो लेना पड़ेगा, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया करानी होती है, प्रिंट कराने पड़ते हैं क्वेश्चन पेपर्स और ओ एम आर सीट, सभी प्रक्रिया में पैसा लगता है। तो ये जो पैसा रहता है सरकार बेयर करती है, मतलब सरकार को देना पड़ता है इस विभाग को, क्योंकि सरकार ने ही सारी भर्तियों के जो फॉर्म हैं वो फ्री करे हैं। तो ये जो पैसा जब मिलेगा इनको तो तभी भर्ती प्रक्रिया हो पाएगी, ठीक है। तो अभी इनका जो कहना था जून के बाद, मतलब जून जुलाई के बाद आपका जो है एग्ज़ाम रहने वाला है, ठीक है। तो ये कहना था चयन आयोग का। बहुत लेट में ये रिप्लाई आया था तो मैंने इसको देखा नहीं था, तो आज मैं देख पाया, तो मैंने आपको जानकारी प्राप्त कर दी। तो आप निश्चिंत रहिए कि आपका जो एग्ज़ाम है वो कब होगा, कैसे होगा, ठीक है। बस आप चैनल Subscribe कर लीजिए, क्योंकि जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, एग्ज़ाम ज़रूर होगा। तो अभी से अपनी प्रिपरेशन कर लीजिए, क्योंकि सीटें देख सकते हैं, टोटल सीटें आपकी इतनी थी, ठीक है। तो उसमें से भी आपको किस एक ही विभाग में आपको अप्लाई करना होगा। तो देख सकते हैं किसी में बारह, किसी में आठ, किसी में दो सौ नब्बे, मतलब ज़्यादा सीटें नहीं है, कैंडिडेट्स जो हैं लाखों में हैं, तो उसी हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन करिए। और जून के बाद, ठीक है, मैंने पर्सनली भी पूछा था तो उनने कहा था जून जुलाई के बीच में ही आपका जो है एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं, अभी से अपनी प्रिपरेशन करिए और इधर उधर मत ढूंढिए कि कब एग्ज़ाम डेट निकलने वाली, कब आएगा एग्ज़ाम कैलेंडर कब आएगा, तो इसकी टेंशन मत करिए, बस अपनी प्रिपरेशन कर दिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जानकारी मिली मेरे को प्राप्त होगी तो मैं आपको अपडेट करा दूंगा, ठीक है। तो इतनी ही जानकारी है, बस आप अपनी प्रिपरेशन में लगे रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।